गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संदीप सैनी और आप देख रहे हो industrial expert. दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है power dissipation. दोस्तों हमारी इंडस्ट्री में यूज़ होने वाले इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स की मैन्युफैक्चरिंग में power dissipation का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि अभी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारे मैन्युफैक्चरर को फेस करनी पड़ रही है वो है हीटिंग की प्रॉब्लम। मतलब जो प्रोडक्ट हम अपनी इंडस्ट्री में यूज़ करते हैं उसके कंपोनेंट कभी भी ओवर हीट नहीं होने चाहिए, क्योंकि अगर ओवर हीट होंगे तो वो डैमेज हो जाएंगे और अगर वो हीट होते भी हैं तो उनको अपने नॉर्मल टेम्परेचर आने में ज़्यादा टाइम ना लगे। तो दोस्तों इस video में हम power dissipation का कंसेप्ट समझेंगे, कंपोनेंट्स की सिलेक्शन कैसे की जाती है। दोस्तों किसी भी इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट्स में power dissipation और उसकी रेटिंग सिलेक्शन को करने के लिए हम सबसे पहले का एग्जांपल लेते हैं, जिसमें हम मान लेते हैं कि हमारे इंजीनियर्स ने डिज़ाइन करते हुए एक रेटिंग को फ्रीज किया है कि हमें 9 वोल्ट बैटरी के साथ 100 ओम रजिस्टर को यूज़ करना है किसी एक एप्लीकेशन के लिए। तो दोस्तों इस डायग्राम में हम देख सकते हैं, एक तो हमारे पास 9 वोल्ट की बैटरी है और दूसरी तरफ हमारे पास 100 ओम का रजिस्टर है, जिसको हमने आपस में कनेक्ट कर दिया है। इजी है ना? लेकिन दोस्तों क्वेश्चन ये उठता है, ठीक है हमने 100 ओम का रजिस्टर अपने सर्किट में यूज़ कर लिया है, लेकिन इसकी क्या गारंटी है कि वो ओवरहीट नहीं होगा? इसे समझने के लिए हमें सबसे पहले वो पावर कैलकुलेट करनी पड़ेगी जो हमारे रजिस्टर के द्वारा डिसिपेट कर दी जाएगी। मतलब वो पावर जो यूज़ होगी और जिसकी वजह से हमारा कंपोनेंट हीट होगा। तो दोस्तों एग्जाम्पल के लिए हमारे पास एक टैंक है, अगर हम उस टैंक को आधा भर दे तो सपोज वो 5 किलो का प्रेशर क्रिएट करेगा और अगर हम उसे पूरा भर दें तो वो 10 केजी का प्रेशर क्रिएट करेगा। लेकिन जिस पाइप से पानी जाना है वो पाइप उन्होंने जो डिज़ाइन की है उसकी जो थिकनेस है वो उन्होंने 5 केजी के हिसाब से कर दी। अगर हम इस वाल को टाइट करेंगे तो पानी का प्रेशर कम होता जाएगा, लेकिन वाल से पहले और टैंक के बीच में जो प्रेशर जनरेट होगा वो काफ़ी बड़ा होगा। और अगर हम इस वाल को बिल्कुल टाइट कर दें तो पानी का फ्लो बिल्कुल बंद हो जाएगा, लेकिन उसके पीछे जो पाइप है उसके ऊपर प्रेशर 10 केजी का पड़ेगा। लेकिन जो हमारी पाइप डिज़ाइन की गई है वो डिज़ाइन की गई है 5 केजी का प्रेशर झेलने के लिए, लेकिन टैंक के पीछे से जो प्रेशर आ रहा है वो आ रहा है 10 केजी, जिसकी वजह से पाइप डैमेज हो सकती है। अब इसी को रिलेट करो हमारी इलेक्ट्रिसिटी से। दोस्तों यहाँ पे हम पानी को करंट समझ लेते हैं और वाल को रेजिस्टेंस समझ लेते हैं और जो पीछे प्रेशर क्रिएट होगा उसको हम वोल्टेज के साथ रिलेट कर लेते हैं और पाइप की जो डायमेंशन है, जो थिकनेस है, उसको हम रिलेट करते हैं वाट के साथ। दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी जब भी किसी एलिमेंट से गुजरती है तो उसको रेजिस्टेंस फेस करनी पड़ती है, जिसकी वजह से करंट का फ्लो कम हो जाता है और वोल्टेज की ड्रॉप के कारण वहाँ पे हीट जनरेट होती है। और वो जो हीट जनरेट होती है अगर वो उसकी लिमिट से, मतलब उसकी जो वाट की कैपेसिटी है उससे ज़्यादा हो जाएगी तो हमारा एलिमेंट डैमेज हो सकता है। और अब हमारे पास ये दोनों चैलेंज, एक तो प्रोडक्ट स्मूथली ऑपरेट करे और दूसरा ओवर हीट ना हो जिसके कारण वो डैमेज हो जाए, और अगर वो हीट हो तो इतना हीट ना हो ताकि हम उसको टच भी ना कर सकें।
दोस्तों, अगर करंट इस एलिमेंट से गुजरता है तो वोल्टेज ड्रॉप होगा इस पूरे प्रोसेस में, तो जो power dissipation होगा इस सर्किट में वो प्रोडक्ट है वोल्टेज इनटू करंट का, जिसमें पावर का फॉर्मूला है P equal to V into I. P power, V means voltage, I means current. दोस्तों, करंट, पावर और वोल्टेज की वैल्यू निकालने के लिए हमारे पास कई मेथड हैं, जैसे कि I equal to V upon R, P upon V, root P upon R. Power की वैल्यू निकालने के लिए I into V, I square R, V square upon R. Voltage की वैल्यू निकालने के लिए I into R, P upon I, root P into R. तो दोस्तों, वोल्टेज और करंट से हम कैसे पावर मेजरमेंट करते हैं, उसके लिए हमें सबसे पहले वोल्टेज और करंट को कैसे फिजिकली रिप्रेजेंट करते हैं उसको समझना होगा। दोस्तों, करंट यानी कि rate of flow of electric charge through circuit, जिसका मतलब है हमारे सर्किट से कितने टाइम में कितना इलेक्ट्रिक चार्ज यानी कि इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं, उसी को हम करंट बोलते हैं। और करंट को मेजर करते हैं एम्पेयर में, और एम्पेयर की वैल्यू है वन कूलम पर सेकेंड। दोस्तों, one coulomb is equal to six point two five into ten power by eighteen E, means E means electrons. मतलब एक कूलम में इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जिसको हम एक कूलम बोलते हैं। और अगर इतने इलेक्ट्रॉन एक सेकंड में पूरे सर्किट से गुजरते हैं तो उसको हम एक एम्पेयर बोलते हैं, जिसको हम करंट भी बोलते हैं। और कूलम जो वो ऐसे यूनिट है इलेक्ट्रिक चार्ज का। वोल्टेज, जिसे हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल भी कहते हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल वोल्टेज में मेजर की जाती है, जिसमें वन वोल्ट बराबर होता है वन जूल पर कूलम। और जूल की वैल्यू हम लेते हैं न्यूटन मीटर में। जूल भी ऐसा ही यूनिट है एनर्जी का। तो अगर हम वोल्टेज को करंट के साथ मल्टीप्लाई करें तो जो फिगर हमें मिलेगी वो है अमाउंट ऑफ एनर्जी जो इस एलिमेंट में यूज होगी। तो दोस्तों, पावर का फॉर्मूला हमने ऑलरेडी पहले यूज किया है, P equal to V into I, जिसमें V का मतलब है वन वोल्ट और वन वोल्ट का मतलब है वन जूल पर कूलम। और सेकंड हमारे पास है I, I means current, जिसको मेजर करते हैं एम्पेयर में, और वन एम्पेयर बराबर है वन कूलम पर सेकंड। और थर्ड वन हमारे पास है P, P का मतलब है पावर, पावर को हम मेजर करते हैं वाट में, और वाट को हम लिख सकते हैं वन जूल पर सेकंड। और अगर हम इसी फिगर को थोड़ा सा चेंज कर दें, वन वोल्टेज को रिप्लेस कर देंगे हम टू वोल्टेज के साथ, और वन एम्पेयर को हम रिप्लेस कर देंगे फाइव एम्पेयर के साथ, तो जो पावर हमारे पास आएगी वो आएगी टेन जूल पर सेकेंड। तो दोस्तों, रिजल्ट में जो पता चलता है कि one joule per second a rate of flow of energy, या फिर और भी बेटर नाम है हमारे पास जिसको हम पावर भी कहते हैं। और पावर का ऐसा यूनिट होता है वाट। और दोस्तों, वन वाट हमेशा बराबर होता है वन जूल पर सेकेंड के। तो फाइनली जो हमारे पास हासिल हुआ है वो है one volt into one ampere equal to one watt.
तो दोस्तों वापस आते हैं अपने सर्किट पे, जहाँ पे हम यूज़ करते हैं power rule P equal to V into I को, क्योंकि हमें ज़रूरत है जानने की कितना करंट हमारे रजिस्टर से पास होगा और कितनी वोल्टेज यूज़ होगी हमारे रजिस्टर के अक्रॉस। सबसे पहले करंट की वैल्यू निकालने के लिए हम यूज़ करेंगे Ohm's law, V equal to I into R, जिसमें V की वैल्यू हमें पता है और R की वैल्यू हमें पता है, जिसमें V की वैल्यू 9 वोल्ट है और R की वैल्यू 100 ओम है। तो दोस्तों हमारे पास I की वैल्यू नहीं है, I की वैल्यू निकालने के लिए जो फॉर्मूला पुट होगा वो होगा V upon R। तो हम यहाँ पे 9 वोल्ट को 100 ओम से डिवाइड कर देंगे तो जो हमारे पास वैल्यू आएगी वो होगी 0.09 एम्पेयर, जिसको हम डिवाइड कर देंगे 1000 के साथ, तो जो उसके बाद हमें वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी हमें 90 मिली एम्पेयर। तो अब यूज़ करते हैं हम हमारा पावर रूल, रजिस्टर के अक्रॉस हमारी कितनी पावर डिसिपेट हो रही है। दोस्तों करंट की वैल्यू हमने निकाली थी 90 मिली एम्पेयर और जो वोल्टेज रजिस्टर के अक्रॉस दी जा रही थी वो थी 9 वोल्ट। तो जो पावर डिसिपेट हो रही है रजिस्टर में उसकी हम वैल्यू निकालेंगे power equal to current into voltage के द्वारा। तो दोस्तों वोल्टेज और करंट की वैल्यू डालने के बाद जो हमें रिजल्ट मिला वो मिला 0.81 वाट। तो अब हमारे पास पावर डिसिपेट की वैल्यू आ गई है, लेकिन अब क्वेश्चन ये है जो 100 ओम का रजिस्टर हमने अपने सर्किट में यूज करना है, क्या हम वो 0.25 वाट का यूज कर सकते हैं या नहीं। दोस्तों मैं आपको पहले बता दूं, ये जो 0.25 वाट की रजिस्टर की वैल्यू की बात हो रही है ये एक किस्म की ब्रेकिंग कैपेसिटी होती है। अगर 0.25 वाट से ऊपर power dissipation वहां पे हुई तो हमारा कंपोनेंट डैमेज हो जाएगा। जैसा कि हमने उस टैंक की पाइप में देखा था, वहां पे डिज़ाइन तो 5 केजी के प्रेशर के लिए किया गया था, लेकिन ऊपर से जो प्रेशर अप्लाई किया गया था वो किया गया था 10 केजी का। तो आंसर है दोस्तों बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि जो हमारी power dissipation की वैल्यू आई है वो आई है 0.81, लेकिन हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे 0.25। 0.25 से 0.81 कहीं ज़्यादा है। अगर हम 0.81 का लोड 0.25 के रजिस्टर के ऊपर डालेंगे तो वो डैमेज हो जाएगा। तो जिसका सीधा सीधा मतलब है हम 0.25 वाट का रजिस्टर कभी भी यूज़ नहीं कर सकते। तो दूसरा ऑप्शन है, क्या हम 0.81 वाट power dissipation के लिए 1 वाट का रजिस्टर यूज़ कर सकते हैं या नहीं, क्योंकि हम मोस्टली 15 से 20% एक्स्ट्रा ही रेटिंग यूज़ करते हैं। तो आंसर है दोस्तों बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि एक वाट का रजिस्टर बहुत बड़ा होता है, बड़ा होने के कारण उसका सरफेस एरिया बड़ा होता है, जिसके जिसका बड़ा सरफेस एरिया होने के कारण वो ज़्यादा power dissipation हैंडल कर सकता है, जिसके कारण ये बहुत गर्म हो जाएगा और आप इसको टच भी नहीं कर सकते और ये ओवरहीट भी नहीं होगा ताकि ये डैमेज हो सके। तो इसी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए हमारे पास एक सोल्यूशन है, जिसमें हम 100 ओम की जगह पे 25 ओम के चार रजिस्टर यूज करेंगे। अगर हम 25 ओम के चार रजिस्टर यूज करेंगे तो उसकी वैल्यू भी 100 ओम ही होती है और हमें 100 ओम ही चाहिए, क्योंकि हमारे इंजीनियर ने यही रेटिंग फ्रीज की हुई है।
अगर हम इनको सीरीज में कनेक्ट करेंगे और इसकी power dissipation कैपेसिटी यूज करेंगे वन फोर्थ, मतलब है 0.25 वाट। तो अब इसकी कैलकुलेशन करके देखते हैं क्या हमारा सर्किट उतने ही एम्पेयर ड्रॉ करेगा जितने हमें चाहिए थे, और power dissipation के कारण जो हीट पैदा होगी क्या वो ओवर हीट तो नहीं होगी जो हमारे प्रोडक्ट को किसी तरह का नुकसान पहुंचा सके। तो सबसे पहले हम करंट की वैल्यू निकालते हैं जो इस सर्किट से ड्रॉ होगा। तो जिसमें एम्पेयर की वैल्यू निकालने के लिए जो फॉर्मूला हम यूज कर रहे हैं वो है I equal to V upon R. दोस्तों V की वैल्यू हमारे पास है ऑलरेडी 9 वोल्ट, तो R की वैल्यू निकालने के लिए हमारे पास जितने भी रजिस्टर है सीरीज में लगे हुए हैं उनका सम लेना पड़ेगा, means R one plus R two plus R three plus R four, जिसकी वैल्यू बनती है 100 ओम। तो दोस्तों 9 वोल्ट को हम डिवाइड करेंगे 100 ओम से, जो वैल्यू हमारे पास आती है वो आती है 0.09 एम्पेयर, जिसको हम 1000 से मल्टीप्लाई करके निकालेंगे उसके मिली एम्पेयर। तो दोस्तों फाइनली हमारे पास जो आई की वैल्यू आई वो आई है 90 मिली एम्पेयर। दोस्तों हमें यहाँ पे वही वैल्यू मिली है जो हमें 100 ओम का सिंगल रजिस्टर यूज करने के बाद मिली थी। तो दोस्तों अब बात करते हैं वोल्टेज की, जो हमें इन चारों रजिस्टर के अक्रॉस मिलने वाली है। तो जो फॉर्मूला अब हम यूज करेंगे वो है V equal to I into R, क्योंकि हमारे पास करंट और रेजिस्टेंस की वैल्यू है। तो दोस्तों R और I की वैल्यू पुट करने के बाद जो हमारे पास वैल्यू आई है वो आई है 2.25 वोल्ट। तो दोस्तों ये चेक करने के लिए जो हमें वैल्यू मिली है वोल्टेज की वो सही भी है या नहीं, तो दोस्तों इसको चेक करने के लिए हम इस वोल्टेज को चारों रेजिस्टेंस के अक्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। तो जो वैल्यू हमारे पास आनी चाहिए वो हमारी इनपुट वोल्टेज के बिल्कुल बराबर होनी चाहिए। तो दोस्तों बिल्कुल हमारी कैलकुलेशन बिल्कुल सही है। यहाँ पे 2.25 को जब हमने चार रजिस्टर से मल्टीप्लाई किया तो हमें 9 वोल्टेज की वैल्यू ही मिली। तो अब बात करते हैं हर एक 25 ओम के रजिस्टर में power dissipation कितनी होगी, जिसके लिए हम यूज करेंगे formula P equal to V into I. तो दोस्तों यहाँ पे जो वोल्टेज की वैल्यू आई थी हमारे पास 2.25, पहले हम उसको पुट करेंगे और जो हमारे पास एम्पेयर थे 90 मिली एम्पेयर उसके साथ इसको मल्टीप्लाई करके जो हमारे पास वैल्यू आएगी वो हमारी होगी power dissipation मीन्स वाट। और यहाँ पर एक रजिस्टर से जो वैल्यू मिल रही है हमें वो मिल रही है 0.20 वाट। तो दोस्तों रिजल्ट में जो power dissipation की वैल्यू हमें मिली है वो हमारे रजिस्टर की ब्रेकिंग कैपेसिटी से कम है, क्योंकि हमारे रजिस्टर की बेयरिंग वैल्यू जो है वो है 0.25 और जो power dissipation हो रही है मतलब हम बिल्कुल सेफ हैं। स्मॉल power dissipation वैल्यू के कारण रजिस्टर ज़्यादा गर्म भी नहीं होगा और जो हीट जनरेट होगी उसको हम इजीली रिमूव कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको मेरी इस वीडियो से power dissipation क्या है, power dissipation की वैल्यू कैसे कैलकुलेट होती है वो आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिए और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.